सो फाइनली ये है हमारा Reverse Parking Senser. आपके पास चाहे कोई भी गाड़ी हो, तमाम लोग ये वीडियो देखो, अब तक का सबसे आसान और सटीक तरीका बताने वाला हूँ। तो जैसे ही आप पैकिंग से बाहर निकालेंगे, सबसे पहले आपको चार सेंसर मिल जाते और वो है ये। सबसे पहले देखो एक दो तीन चार, और ये मॉड्यूल और ये डिस्प्ले और उसके साथ एक होल सा। और एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, ये जो होल सा है ना, होल करने वाला मटेरियल, ये 22 mm मतलब बाईस एम एम का है। और एक बात, अगर आप कार में लगा रहे या कोई फाइबर वाले मटेरियल या फिर प्लाईवुड या प्लास्टिक, प्लाईवुड यानी ऐसा वाला कोई प्लाईवुड वाले मटेरियल में होल कर रहे तो ये आपके काम का है, वरना इसको जैसे डब्बे से खोले थे वैसा ही पैक कर दो और कहीं दूर फेंक दो, ये आपके कोई काम का नहीं है। और ये है हमारा पावर केबल, जिससे हम इसको पावर सप्लाई देंगे, तो इसको भी हम आगे काम में लेने वाले हैं। और उसके बाद ये एक, ये दो, और उसके बाद ये तीन, ये चार, ये चारों हमारे रिवर्स सेंसर है जिसकी वायर लेंथ अच्छी है। और एक अच्छी बात मुझे लगी, ये जो चारों सेंसर है ना, ये वाटर प्रूफ है, चाह कर भी ये जल्दी ख़राब नहीं होंगे। और एक ख़ास बात यहाँ पर ध्यान देने की बात है, देखो ये अप लिखा हुआ है, तो ये जो अप you arrow के पास जो हिस्सा देख रहे हैं, अब ये ऊपर जाएगा और ये जो जहाँ वायर है ये नीचे जाएंगी। मतलब बहुत से लोग यहीं पर कंफ्यूज होते, ऊपर नीचे अगर कर दिए ना तो ये जो सेंसर है ये कंटिन्यूसली चिल्लाते रहते, मतलब साउंड की आवाज़ आते रहती, बीप पीप पीप करके। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, इसीलिए स्टार्टिंग में बता दे रहा मैं। तो इसको साइड में रखो। और ये है हमारा module A B C D, मतलब ये चार सेंसर के यहाँ वायर लग जाएंगे। और उसके बाद ये है हमारा डिस्प्ले का वायर यहाँ पर लगेगा और ये पावर केबल का वायर। तो ये जो मॉड्यूल है बहुत हल्का है और ये वाटरप्रूफ नहीं है, इसको संभालना पड़ेगा। और ये जो हमारा डिस्प्ले है ना, इसकी भी वायर आपको बहुत अच्छी खासी लेंथ है, तकरीबन 15 फीट तक की लेंथ है इसकी। और ये है हमारा डबल टेप, जिसको हम मतलब डिस्प्ले को भी चिपकाएंगे और उसके साथ में जो यहाँ पर देखो कुछ इस तरह चिपका देंगे डिस्प्ले को। और उसके साथ ये जो हमारा मॉड्यूल है ना, तो मॉड्यूल को भी इसके साथ चिपकाएंगे और हमको जहाँ समझ में आए वहाँ पर चिपका सकते, या फिर कोई नट बोल्ट लगाना है तो लगा सकते, या फिर अगर फेविक्विक चाहे तो भी फेविक्विक भी डाल सकते। तो एक अच्छा ऑप्शन है हमारे पास, एक मल्टीपल ऑप्शन है। तो ये तो था आ, मतलब सामान। और एक ख़ास बात, इसमें एक यूज़र मैनुअल भी मिलता, अगर किसी को कन्फ्यूज़न है, अगर कोई पढ़ के समझना चाह रहा या ऐसा लगाना चाह रहा तो नो प्रॉब्लम, ये इसका स्क्रीनशॉट ले लो और आप पढ़कर भी लगा सकते। पर ऐसा कभी होता नहीं कि मेरे वीडियोस देखने के बाद किसी को पढ़ के समझने की ज़रूरत पड़ती। तो खैर जो भी हो, तो इसको साइड में रख देंगे। तो चलो अभी हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जो मडगट या बम्पर जो भी बोलते हैं, इसको पहले खोल लेना है और सेंटर से 6 इंच लेफ्ट और 6 इंच राइट साइड तक का आपको मतलब एक एरो मार्क कर लेना है। करने के बाद फिर उसके जो लास्ट एज में तीन से चार इंच, मतलब जहाँ आपको बेटर लगे तीन इंच या फिर चार इंच, उससे ज़्यादा नहीं लेना वरना आपको डिस्टर्बेंस बहुत होगा। उसके बाद लेग मशीन पे जाना है। फिर उसके बाद क्या करना आपको 22 mm मतलब बाईस एम एम का आपको एक होल कर लेना है, जैसा भी आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। करने के बाद क्या करना है, देखो अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही कराना है, किसी और तरीके से कराए तो बिल्कुल आपको रॉन्ग स्टेप होने वाला है, मतलब गलत होता। तो सबसे पहले एक होल करना है ऐसा, फिर उसके बाद ऐसा ग्राइंडर से हल्का सा ग्राइंडिंग कर लेना है ऐसा, मतलब अभी जैसा स्क्रीन पे बता रहा मैं आपको डिट बाई डिट ऐसा ही कॉपी करना है, वरना अगर थोड़ा कोई और तरीका या ग्राइंडर से या गैस कटर से काटे तो फिर कहीं ना कहीं ये फेल हो सकता आपका प्लान। तो आपको ये तो डिट कॉपी करना है। फिर उसके बाद ये जो सेंसर है ना, पहले आपको वहीं पर मतलब वेल्डिंग शॉप में या लेग मशीन का जो शॉप है वहीं पर आपको एक बार ऐसा डेमो देख लेना है, चारों के चारों होल में ऐसा जो हमारा सेंसर है ना इसको ऐसे बिठा के देख लेना है कि ये सही से सेटिंग बैठ रहा या नहीं बैठ रहा। ओके, मतलब ऐसे वहीं पर आपको डेमो देख लेना है कि ये अभी हमारे केस में तो ये बैठ गया। तो अभी हम क्या करेंगे, अब हमारे चारों के चारों सेंसर्स हम अपनी दुकान पे ला के इसको बैठाएंगे। फिर उसके बाद एक पेंसिल या फिर ऐसा कोई मार्कर ले लो। लेने के बाद ये इसीलिए बता रहा मैं, देखो पहले आपको ये देख लेना है कि इसमें कोई एक अप कर लो, मतलब आप एक एरो डाल लो कि ये ऊपर वाला भाग और ये नीचे वाला भाग, मतलब ये हो गया अप वाला हिस्सा, ऊपर वाला हिस्सा, और ये होगा डाउन वाला, मतलब नीचे वाला हिस्सा। ये इसीलिए बता रहा क्यों बोल तो सेंसर के अंदर ऊपर और नीचे अप और डाउन लिखा हुआ है, तो आपको अगर कोई सेंसर ऊपर और कोई सेंसर नीचे होगा तो आपको मतलब सेंसर सही से काम नहीं करेंगे। तो स्टार्टिंग में भी बताया मैं, फिर एक बार बता रहा, देखो ये सेंसर के पीछे लिखा हुआ है अप करके, अप मतलब ऊपर का हिस्सा, ऊपर वाला भाग। तो यहाँ देखो ये एरो के पास अप, ये अप का मतलब ये क्या है, ये आसमान की तरफ जाएगा और ये जो वायर वाला हिस्सा है ये ज़मीन की तरफ जाएगा। तो चारों के चारों सेंसर यही डायरेक्शन में लगाना है आपको। तो सबसे पहले ये वायर जो है इसको बाहर से डालेंगे और खींच लेंगे अंदर, अंदर की तरफ खींचने के बाद अब मतलब अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही लगाने के बाद क्या है, अब जब ये वायर पूरी कंप्लीट हो जाएगी अंदर जाने के बाद, अब यहाँ पे थोड़ा सा मतलब ध्यान दे के हल्का सा अंदर दबाना है। अंदर दबाने के बाद क्या करना है, जैसे पानी के बॉटल को जैसे हम लोग ढक्कन लगाते ना क्या आप, तो वैसे इसको थोड़ा सा हल्का सा लेफ्ट या राइट की तरफ घुमाना है। मतलब जैसे पानी के ढक्कन को हम लोग खोलते या फिट करते ना, तो इसे लेफ्ट साइड या फिर हल्का सा राइट साइड की तरफ, लेफ्ट या राइट साइड की तरफ घुमाना है। घुमाते घुमाते हुए अंदर दबाओ, बस ऑटोमेटिक वो लॉक हो जाता। लॉक हो गया तो फिर अब ये नहीं निकलेगा। ओके, तो देखो ये हो गया कंप्लीट। तो अब ये बैठ गया। तो बस इतना ही था, कोई इसमें कोई बड़ा काम नहीं है। तो ये फिट करने के लिए या लगाने के लिए आपको कोई अलग से साइंस और टेक्नोलॉजी को सीखने और समझने की ज़रूरत नहीं है, तो बहुत आसान काम है। तो यहाँ देखो ये जो एरो मार्क बताया मैं, तो इसको देख के आपको क्या करना है, ऊपर वाला भाग जो है उसको सेट कर लेना है। ओके, तो एक और बार बता रहा मैं, देखो यहाँ पे ऐसा करो, ये जो ऊपर वाला भाग है तो यहाँ पर भी एक एरो डाल लो कि हमको पहचानने में आसानी हो कि हमको ये वाला भाग ऊपर रखना है। तो देखो यहाँ कंफ्यूज हो गया, जो ऊपर वाला भाग है वो नीचे चले गया और नीचे वाला भाग जो है वो ऊपर चले गया। तो इसको घुमा लेंगे, मतलब टर्न कर लेंगे, थोड़ा सा हल्का सा राइट साइड को घुमा लेंगे। देखो अभी सही है, अभी सही हो गया, तो ऊपर का ऊपर हो गया, नीचे का नीचे होगा। तो अब क्या करेंगे, अभी तो हम घुमा के सेट कर दिए, हो सकता आगे फिर कभी ऐसा ढीला हो गया तो प्रॉब्लम हो सकता। तो उसके लिए क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा फेविक्विक डाल देंगे। ओके, फेविक्विक या फिर अगर आप एमसील लगाना चाह रहे तो जो भी हो थोड़ा हल्का सा डालना, ज़्यादा नहीं। क्यों बोले तो ये जो सेंसर्स है ना, ये प्लास्टिक के है, फाइबर के है, तो हल्का सा फेविक्विक डाल देना है चारों को भी। तो चारों के चारों जो सेंसर थे उनको मैं फेविक्विक डाल दिया। डालने के बाद अब क्या करेंगे, देखो चारों को भी हल्का एक से दो बूंद डालना है, ज़्यादा नहीं। अगर ज़्यादा डाल लिए तो फिर ये जो सेंसर के बीच में आपस में जो गैप है ना, वो गैप फिलअप हो जाता, फिर वो सेंसर सही से काम नहीं करते। फिर उसके बाद ये चारों सेंसर की जो वायर है, और अभी जैसा आप डिस्प्ले पे देख रहे हैं, अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, बिल्कुल ऐसा इकट्ठा कर लेना है। करने के बाद टेप मार दो, और टेप लगाने के बाद ये जो बम्पर है हमारा, बम्पर या मडगट जो भी बोलते हैं, इसके अंदर से वायर आपको ऐसे टेप लगा लेना है ताकि वायर हमारी बाहर ना आ सके और अंदर का अंदर ही एक मतलब एक लेवल में और एक एक अच्छे से अंदर ही रह सके। तो अभी जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा कर लेना है। करने के बाद देखो अभी ये हमारा जो मडगट या बम्पर जो भी हो एक नंबर सेट हो गया और ये अभी रेडी है हमारी गाड़ी में फिट होने के लिए। तो चलो अब हम इसको अपनी गाड़ी में फिट करेंगे। तो सबसे पहले अभी हमारा मडगट को हम अपनी गाड़ी में फिट कर देंगे। तो ये है हमारा पहला लेफ़्ट साइड वाला बोल्ट, तो इसको लगा दिए हम। तो अब इसको फिट कर देंगे। और अब क्या करेंगे, राइट साइड वाला भी बोल्ट है, इसको भी अच्छे से फिट कर देंगे। और दोनों बोल्टों को फिट कर दिए। और ये देखो ये हो गया राइट साइड वाला बोल्ट। और ये जो सेंटर वाला बोल्ट है ना, इसको अभी नहीं फिट करने वाले हम, सबसे आखिर में फिट करेंगे। और ये जो लेफ्ट वाला है इसको भी फिट कर दिए। और एक बार बोल रहा मैं, ये सेंटर वाला बोल्ट अभी फिट नहीं करना है, क्यों बोलते ये जो वायर है ना यहीं से डालेंगे हम। उसके लिए ये डोर खोल लेना है आपको, चाहे ये B S two, B S three या B S four, B S six, तमाम मॉडल की गाड़ियों को सेम तरीका है। तो ये बोल्ट अभी नहीं लगाना और यहाँ से वायर डालेंगे हम। तो उसके लिए क्या करना है, एक एक करके यहाँ से वायर को ले लेना है अंदर। तो देखो एक, और उसके बाद हो गया दो, और ये हो गया तीन, और उसके बाद ये हो गया चार। तो चारों वायर को एक एक करके मैं सिंगल सिंगल ले लिया। फिर उसके बाद क्या है, सारे के सारे वायरों को अंदर खींच लेंगे। खींचने के बाद देखो सारे जो बम्पर में थे वायर अभी गाड़ी के अंदर आ गए। अब कोई भी वायर हमारी बाहर नहीं दिख रही। आप चाहे तो अब आप अपने गाड़ी का जो बम्पर का बोल्ट था आप लगा सकते। अब क्या बच गया हमारे बॉक्स में, देखो एक मॉड्यूल बच गया और एक डिस्प्ले बच गया। तो अब ये जो मॉड्यूल है ना, इसमें हम सेंसर्स की जो वायर है उसको लगा देंगे। मतलब ये जो ए बी सी डी, ये जो चार वायर है ना ए बी सी डी, तो यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से लगाना है। ये जो ए बी सी डी है ना, इसको समझो, ये ए मतलब सबसे लास्ट वाला जो है ना लेफ्ट साइड से, लेफ्ट वाला ए, उसके बाजू वाला बी और उसके बाजू वाला ये है सी और सबसे लास्ट वाला डी। मतलब आपको लेफ्ट साइड से हिसाब लगाना है। लेफ्ट वाला है सबसे लास्ट वाला ए, ये बी और ये वाला है सी और सबसे राइट वाला डी। मतलब A B C D left side से स्टार्ट करना है। और मुझे याद है ये वायर, ये सबसे पहले जो मैं लगा रहा ये है ए, मतलब सबसे लेफ्ट वाला, तो मैं इसको ए वाले सेक्शन में लगा दूंगा मॉड्यूल के अंदर। तो ये मैंने लगा दिया ए वाले में, तो ए का सेंसर का जो वायर था ए सेंसर वाला लग गया। और उसके बाद ये वाला है बी, तो इसके ऊपर हल्का सा मिट्टी और ग्रीस लग गया, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, लगा सकते, बस पानी नहीं जाना अंदर मॉड्यूल के। तो ये बी वाला भी लगा दिए और उसके बाद ये सी वाला है तो सी को भी लगा दिए। और लास्ट में जो बच गया था ये डी वाला सेंसर, तो डी वाले सेंसर को भी अब हम लगा दिए। मतलब चारों के चारों सेंसर अभी हमारे लग गए। तो तकरीबन 50% काम तो ऐसे ही हो गया हमारा। अब क्या करना है, देखो ये जो पावर केबल है अब हम इसको लगाएंगे। और पावर केबल लगाने के बाद और एक काम है हमारा डिस्प्ले लगाना, तो पावर केबल को अभी लगा देंगे। देखो पावर केबल भी लगा दिए। अब क्या करना है हमको, डिस्प्ले एक बच गया, ओके। तो डिस्प्ले लगाने से पहले यहाँ देखो पावर केबल कहाँ देंगे, ये है ऊपर वाला इंडिकेटर और सबसे नीचे पार्किंग, और ये सेंटर में जो आता वो हमारा रिवर्स। तो ये पावर केबल देने से पहले आपको और एक बात क्या ध्यान में रखना है, देखो ये जो दो वायर है ना प्लस और माइनस, ये तो बहुत सारे लोगों को मालूम ही है। ये जो रेड वाला जो वायर है ये प्लस वाला है और ब्लैक वाला जो वायर है ये माइनस वाला, मतलब नेगेटिव पॉजिटिव, ये तो बहुत से लोगों को मालूम है, आप भी शायद जानते होंगे, ये बहुत से लोग लगा सकते हैं। और ये जो डिस्प्ले है ना, अब क्या करना है आपको, पीछे का काम वैसे ही छोड़ देना है, सामने आना है और ये पहले डिस्प्ले को आप जहाँ चाहे सेट कर लेना है, मतलब आपको जहाँ सही लगे, जहाँ आपको कंफर्टेबल लगे वहाँ पे डिस्प्ले को फिट कर लेना है। फिर ये डिस्प्ले की वायर को पीछे ले जाना है, फिर उसके बाद काम को कंप्लीट करना है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे हमको सही लग रहा है डिस्प्ले, मतलब हमको यहाँ पर कंफर्टेबल है, तो पहले हम ये डिस्प्ले को यहाँ पर भी लगा सकते हैं या फिर यहाँ लगा सकते हैं। तो हम लोग लगाने वाले हैं ये इंडिकेटर लाइट के ऊपर। तो सबसे पहले ये जो इसकी डबल टेप के ऊपर का जो कवर है, ये कवर को निकाल देंगे और ये लेफ़्ट साइड का जो इंडिकेटर है, ये इंडिकेटर के सेट के ऊपर इसको यहाँ पर लगा देंगे। यहाँ लगाने से क्या है, हमको एक तो देखने में भी अच्छा लगता और लेफ़्ट साइड में क्या है ज़्यादा का अच्छा दिखता और कंफर्टेबल भी है। तो यहाँ लगा रहे, हर एक की अपनी अपनी मर्ज़ी, जहाँ चाहे लगा सकते हैं। तो उसके बाद ये डैशबोर्ड के पीछे से क्या है, ये जो वायर है इसका डिस्प्ले का, यहाँ से लगा देंगे। तो फाइनल हो गया ये, ये इंडिकेटर के ऊपर लगा दिए और ये जो वायर है डैशबोर्ड के पीछे से होते हुए, मतलब ये डैशबोर्ड के पीछे से और इसके नीचे से होते हुए और यहाँ पर देखो ये जो हमारा स्पीड मीटर का वायर होता ना, इसके साथ में मतलब ये केबल के साथ में इसको टेप मार दिए हम लोग। तो यहाँ से होते हुए ये शशी के नीचे से होते हुए और ये ड्राइवर सीट के नीचे से और ये बॉडी के नीचे से होते हुए और ये इंजन से होते हुए एकदम पीछे, मतलब गाड़ी के अंदर से होते हुए पीछे तक लेके आए। और यहाँ पर देखो इंजन के पास से अगर देखें तो यहाँ तक आ गया हमारा डिस्प्ले का वायर। मतलब देखो हमको जहाँ चाहे हम डिस्प्ले का वायर डिस्प्ले लगा लेना है। और ये डिस्प्ले का जो वायर है ना अच्छा खासा लेंथ है, मतलब बहुत बड़ा रहता, आपको जहाँ समझ में आया वहाँ पर डिस्प्ले फिट कर सकते हैं आप। फिर उसके बाद देखो अब ये डिस्प्ले का यहाँ पर सेक्शन खाली है, तो अब हम क्या करेंगे, ये जो पावर केबल भी लगा दिए, डिस्प्ले का केबल लगाना बाकी है। तो ये जो डिस्प्ले का केबल है तो यहाँ पर इसको लगा देंगे। ओके, तो अभी ये इसको यहाँ लगाने से क्या हुआ, तकरीबन 80-90% काम हमारा कंप्लीट हो गया। तो अभी क्या करेंगे, तो देखो यहाँ पर पावर केबल लगा दिए, डिस्प्ले केबल लगा दिए और ए बी सी डी चारों सेंसर लगा दिए। अब ये मॉड्यूल जो है ना इसको कहीं पर हम फिट कर देंगे। अब आपके पास ऑप्शन है, इसको चाहे तो इसको कहीं पर फेविक्विक डाल के टाइट कर दो, या फिर नट बोल्ट लगा के फिट कर दो, या फिर इसका डबल टेप है, ये डबल टेप ऐसे निकालो या कहीं पर चिपका दो, या नहीं बोलते हैं तो इसको कोई कवर से अच्छे से बांध दो या टेप लगा दो, या जो भी हो, खैर अपनी आपकी मर्ज़ी, जहां आपको सही कंफर्ट लगे। पर हमारे केस में हम क्या करने वाले हैं, इसको ये इसके ऊपर जो डबल टेप है ये बहुत अच्छा पकड़ता, मतलब अच्छे से मजबूती से ये चिपक जाता। तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, ये डबल टेप जो है इसको निकाल के डीजल टैंक के ऊपर, मतलब इंजन के ऊपर, बॉडी के ही अंदर, मतलब ये जो ऊपर वाला हिस्सा जो होता ना टॉप वाला, देखो यहाँ पर इसको चिपकाने वाले हैं। यहाँ इसीलिए सेलेक्ट कर रहे हैं हम लोग, क्यों बोलते तो आमतौर पे यहाँ पर पानी नहीं जाता और किसी की नज़र भी नहीं जाती, तो वो हिसाब से चोरी होने का तो डर नहीं रहता। और अगर कभी गाड़ी धोए भी तो यहाँ पर पानी जाने के चांसेस बहुत कम रहते, मतलब ना के बराबर रहते। तो उसके बाद ये जो पावर केबल है, बस ये एक आइटम बच गया लगाना। अगर ये लगा दिए तो आपका 100% काम कंप्लीट हो गया। उसके लिए क्या करना है आपको, ये जो होल्डर्स है, मतलब इंडिकेटर, रिवर्स और ब्रेक पार्किंग के, इन होल्डर्स को निकाल लेना है। इसको भी निकालना बहुत आसान है, बस इसको ऐसे लेफ्ट साइड घुमाओ, खोलने के लिए लेफ्ट साइड घुमाएंगे तो सारे के सारे निकल जाते। तो जैसे इसको बाहर निकाल लिए तो देखो अभी समझो ये जो बड़ा वाला है ये ब्रेक और पार्किंग का बल्ब है, और उसके बाजू में ये है रिवर्स का, मतलब जब आप रिवर्स गियर डालेंगे तो जो लाइट जलेगा, मतलब देखो ये लाइट चालू है, मतलब ये रिवर्स का है। तो इसका जो रिवर्स गियर डालने से जो लाइट चालू होता वो लाइट की वायरों को छील लेना है आपको, मतलब थोड़ा थोड़ा हल्का सा छील लेना है। और ये जो पावर के वायर थे मतलब मॉड्यूल के साथ, तो इन दो वायरों को इसके साथ जोड़ देना है। तो ये जो रेड वाला वायर है ये प्लस है, तो प्लस वाली वायर को ये ब्लू वायर के साथ जोड़ देना, मतलब ब्लू वायर के साथ जो हल्का सा वाइट कलर का पट्टी लगा हुआ है, उसके ऊपर लकीर लगा हुआ है ना, तो ये मेन वायर है, तो इसके साथ इसको जोड़ देना है। और ये ब्लैक वायर जो है वो, वो तो नॉर्मल सी बात है, अर्थिंग वायर है, तो दोनों वायर को जोड़ दिए।
अब आपका हंड्रेड परसेंट काम कंप्लीट हो गया। अगर आप ये वीडियो यहाँ तक भी देख लिए तो बस आपको ये काम समझ में आ गया। बस इसको टेप मार दो और जैसा खोले थे वैसा पैक कर दो। चलो मुबारक, आपको ये काम कंप्लीट समझ में आ गया और आप ये गाड़ी को फिट कर लिए बोले ऐसा। तो जैसा खोले से सारे के सारे होल्डर्स को ऐसे ही फिट कर दो और ये जो वायर जो बच गए इसको इकट्ठा करके अच्छे से पैक कर देंगे। तो और इसके बाद बताऊंगा इसको कैसे पैक करना है। तो एक बार हम इसको डेमो देख लेंगे, ओके। तो जब चाबी ऑन करेंगे तो देखो डिस्प्ले अभी कुछ भी नहीं है, बंद है। तो और जैसे हम इसका रिवर्स गियर डालेंगे तो रिवर्स गियर डालने के बाद देखो यहाँ पे जैसे रिवर्स गियर अभी गिर गया तो यहाँ देखो राइट साइड में सिर्फ ग्रीन लाइट आ रहा, मतलब लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं है, सिर्फ राइट साइड में बता रहा। तो इसका मतलब लेफ्ट राइट साइड में कुछ ना कुछ है। तो यहाँ पर देखो ये जो तीन सेंसर बता रही है डी सेंसर के और ये तीन सेंसर सी के, मतलब ये जो तीन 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 लाइन है ना, ये तीन ए के, ये तीन बी, ये तीन सी और ये तीन डी के, मतलब ये जो तीन तीन जो लकीरें हैं ना वो एक एक सेंसर के तीन लकीरें, ओके। तो ये पीछे मतलब इसका मतलब है कुछ ना कुछ है पीछे। तो यहाँ देखेंगे तो गाड़ी के पास कुछ भी नहीं है। तकरीबन देखो सात से आठ फीट के दूरी पे एक ऑटो रखा हुआ है। तो इसका मतलब सामने एक बार डिस्प्ले में जाके देखेंगे तो सात आठ फीट, तकरीबन आठ फीट के बाद तो ये जो वाला डी वाला जो सेंसर है सबसे आखिरी में डी लास्ट वाला सेंसर ये वाला नहीं, तो यहाँ पर देखो ग्रीन इसीलिए बता रहा, क्यों बोले तो देखो यहाँ पर छः नंबर लिख के बता रहा, मतलब सबसे आखिरी में कोई गाड़ी थी।
हाँ फिर एक बार आओ। हट जाओ।
ये देखो यहाँ पे अब और एक बार देख रहा मैं, यहाँ पर एक बंदा खड़ा हुआ है गाड़ी के बिल्कुल करीब में। तो अभी यहाँ पर देखो डिस्प्ले पे कुछ और ही बता था। देखो यहाँ पर एल ए मतलब पी मतलब कुछ भी नहीं है यहाँ पे, और रेड हो गया।
हाँ हट जाओ।
रेड का मतलब कुछ है पीछे, आप पीछे और नहीं जा सकते, मतलब पार्किंग नहीं कर सकते। यहाँ देखो ग्रीन सॉरी रेड बता रहा, रेड का मतलब बिल्कुल करीब में कुछ है, आप गाड़ी अगर और पीछे ले जाएंगे तो एक्सीडेंट हो सकता है, ये बता रहा। ओके, तो बहुत से लोगों को इसके बारे में मालूम होगा, अगर आप नहीं मालूम तो ये दो चार दिन में आप समझ जा सकते। और इसके पीछे अगर आप देखेंगे तो इसके बाद एक छोटा सा स्पीकर है जिसमें साउंड भी आता पी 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 करके, तो बहुत से लोगों को ये भी शायद मालूम होगा। देखो यहाँ पर है स्पीकर, तो एक दो चार दिन में अगर आप नए भी हैं तो समझ में आ जाता आपको। तो खैर जो भी हो, यहाँ पर अगर आप पीछे आएंगे ना तो अभी देखो सारे के सारे वायरों को मैं इकट्ठा कर लिया और ये मॉड्यूल जो था इसको हम ऊपर लगा दिए। लगाने के बाद सारा का सारा काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब ये मॉड्यूल से अगर हम नीचे आएंगे तो देखो सारे के सारे वायरों को इकट्ठा कर दिया हम, और एक लेवल में एक सेटिंग करने के बाद सारे के सारे वायरों को इकट्ठा कर दिए, अच्छे से टेप मार दिए। और ये वायर जितने भी थे ना गली गली हो गए थे, एक जगह आ गए और ये बोल्ट लगा दिए। और ये ए सेंसर है, और उसके बाद में देखो ये जो बम्पर जो बेंड हुआ इसको हल्का सा कलर भी मारेंगे, मतलब अभी थोड़ा गलीज दिख रहा तो इसको अच्छे से साफ़ करेंगे। तो ये था वीडियो, उम्मीद है आप तमाम को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और एक बात, ये सेंसर आपको ख़रीदना है तो इसी वीडियो के नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, चाहे तो आप अमेज़ोन से ख़रीद सकते हैं। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अब ये जो वीडियो देखे आप, इसको Bajaj Auto में लगा के बता मैं, आप चाहे तो Bike को छोड़ के कोई भी गाड़ी हो आपके पास, चाहे three wheeler, four wheeler, lorry, bus, tractor, lorry, कोई कोई भी गाड़ी हो लगा सकते। तरीका सेम है, बस कनेक्शन जो है वो रिवर्स लाइट में देना है। चाहे आप कोई भी गाड़ी हो लगा सकते, बस टाइम निकाल के संडे मंडे या कोई भी दिन जब आपको सहूलत हो, टाइम दो से तीन घंटे टाइम निकाल के बैठ जाओ, मेरा वीडियो सामने रखो, आप हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी दे रहा आप ये लगा सकते हैं। अगर तभी भी समझ में नहीं आया तो कोई इलेक्ट्रिशियन के पास जाओ। और एक बात, एक लाख सब्सक्राइबर के बहुत करीब है हमारा चैनल, तो फटाफट सब्सक्राइब भी करो। बहुत से लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, वीडियो देख रहे, लाइक कर रहे, चले जा रहे, तो फटाफट सब्सक्राइब भी करो। और इसके बाद एक दो तीन वीडियो आए जो बहुत इंपॉर्टेंट भी है, वो वीडियो को भी देखना। कुछ दिन पहले भी एक वीडियो अपलोड करा था वाइफर स्प्रे मोटर के ऊपर, तो उसका जो सेकंड पार्ट बोला था मैं, वो कंप्लीट हो गया, मतलब जो मोटर बनने वाला था वो कंप्लीट हो गया, बन के तैयार हो गया। एक से डेढ़ महीने में वो भी वीडियो आने वाला है, आप चाहे तो उसको ख़रीद सकते। तो वो वीडियो भी जब आया तो मैं आठ दस दिन पहले आप तमाम को अपडेट कर दूंगा, तो उस वीडियो को देखना ज़रूर और उस वीडियो को तो वायरल कर दो ऑल ओवर इंडिया में। और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक डेढ़ से दो इंच का हाजार्ट है और उसका जो रिफ्लेक्ट है ना लाइट का, आप खुद देखेंगे तो परेशान होंगे। तो इसके फौरी बाद दो से तीन दिन बाद अपलोड कर दूंगा वो वीडियो को भी, तो उसको भी ज़रूर देखना। तो बस ये एक दो तीन अपील थी, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और एक चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।